नमस्कार, मैं हूं शुभी और आप देख रहे हैं News4Nation. अगर आप भी पंचायत चुनाव में अपनी किस्मत आजमाने जा रहे हैं, यानी अगर आप भी मुखिया सरपंच बनने के ख्वाब देख रहे हैं, तो आपके लिए ये खबर जानना बेहद जरूरी है। जी हां, अब आप पैसे के बलबूते पर वोट हासिल नहीं कर सकते। अक्सर ये देखा गया है कि जब भी चुनाव नजदीक आते हैं, खासकर पंचायत चुनाव में इस तरह की तस्वीरें अक्सर सामने आती है कि मुखिया सरपंच गाँव वालों में पैसे बांटकर, धन का इस्तेमाल कर अपने लिए वोट हासिल करते हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अगर अब आप ऐसा करते हैं तो आपकी खैर नहीं। दरअसल राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से इस बात का ऐलान किया गया है कि अगर कोई भी प्रत्याशी इस तरह के हथकंडे को अपनाता है तो उस पर एफआईआर दर्ज की जाएगी और इतना ही नहीं, उसकी उम्मीदवारी को निरस्त कर दिया जाएगा, यानी कि एक बड़ा झटका लग सकता है। इसलिए इस तरह के हथकंडे अपनाने से पहले 10 बार जरूर सोच लें और अपनी किस्मत अगर आप पंचायत चुनाव में आजमा रहे हैं तो तमाम जो गाइडलाइंस हैं, जो दिशा निर्देश हैं, उसका पालन करना अनिवार्य रूप से आपके लिए जरूरी होगा। इसके अलावा क्या कुछ जानकारी है पंचायत चुनाव से संबंधित, किस प्रकार मुखिया प्रत्याशियों को दंडित किया जाएगा अगर वो ऐसा कदम उठाते हैं, क्या सजा आपको भुगतनी पड़ सकती है, आपको पूरी जानकारी विस्तार से देते हैं। bihar में होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग द्वारा तैयारियां लगातार जारी है। ये पहले ही तय हो चुका है कि पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान 15 अगस्त के बाद कभी भी किया जा सकता है। निर्वाचन आयोग ने यह स्पष्ट कर दिया है कि पंचायत चुनाव को लेकर मुखिया या पंचायत के किसी पद का प्रत्याशी वोट के लिए रुपए लुटाता है तो उसकी खैर नहीं। आयोग द्वारा जारी निर्देशों का उल्लंघन करने पर एफआईआर दर्ज किया जाएगा, उम्मीदवारी निरस्त कर दी जाएगी। इस बीच आयोग ने चुनाव जीतने के लिए कोई भी हथकंडा अपनाने से बाज न आने वाले प्रत्याशियों पर नकेल कस दिया है। राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा गाइडलाइन भी जारी की गई है। पंचायत चुनाव के दौरान वोट के लिए नोट लुटाने वाले पर निर्वाचन आयोग की पैनी नजर रहेगी। इसके लिए निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव 2021 के उम्मीदवारों के लिए खर्च सीमा का ब्यौरा जारी कर दिया है। कोई भी जिला परिषद उम्मीदवार अधिकतम 1 लाख तक ही खर्च कर सकता है। निर्वाचन आयोग द्वारा जारी गाइडलाइन में उम्मीदवारों के लिए क्या करें और क्या ना करें की व्यापक जानकारी दी गई है। निर्वाचन आयोग की माने तो जिला परिषद सदस्य का चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार को 1 लाख तक खर्च करने की छूट है, तो मुखिया और सरपंच उम्मीदवार को चालीस हजार रुपए, पंचायत समिति के सदस्यों को तीस हजार खर्च करने का हक है। वहीं ग्राम पंचायत सदस्य और पंच को बीस हजार। कोई भी प्रत्याशी किसी भी राजनीतिक दल का झंडा बैनर इस्तेमाल नहीं करेगा। अगर कोई ऐसा करता है तो उसे अयोग्य घोषित किया जाएगा।
साथ ही धर्म, नस्ल, जाति, समुदाय या भाषा के आधार पर विभिन्न वर्गों के बीच घृणा फैलाने को भी आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन माना जाएगा और उम्मीदवारों पर आईपीसी के विभिन्न धाराओं के तहत कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा चुनाव प्रचार के लिए मंदिर, मस्जिद या दूसरे धार्मिक स्थलों का मंच के रूप में इस्तेमाल करना वर्जित किया गया है। जाति और धार्मिक भावनाओं के माध्यम से वोट मांगने की कोशिश में कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। चुनाव के दौरान उम्मीदवारों को जुलूस के शुरू होने का समय, उसका स्थान, उसकी शुरुआत और उसकी समाप्ति के बारे में विस्तृत ब्यौरा देना होगा। इसके लिए प्रशासन से पूर्व अनुमति भी लेनी होगी। यानी कि राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से पंचायत चुनाव को लेकर प्रत्याशियों को लेकर कई तरह के दिशा निर्देश दिए गए हैं, कई तरह के नियम बनाए गए हैं, क्या करें क्या ना करें इसकी व्यापक जानकारी दी गई है। अगर आप भी पंचायत चुनाव में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं तो उन नियमों को ध्यान में रखकर, उन नियमों को मद्देनजर रखते हुए ही अपना कोई भी अगला कदम उठाए, क्योंकि इस बार राज्य निर्वाचन आयोग बिल्कुल भी बख्शने के मूड में नहीं है। इससे संबंधित और भी जो भी खबर हम तक आएगी हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। पंचायत चुनाव को लेकर अब तैयारियां युद्ध स्तर पर हो रही है। ईवीएम के माध्यम से चुनाव होंगे, बैलेट बॉक्स का भी इस्तेमाल होगा, इसलिए पूरी तैयारी दमखम के साथ करें। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।